आज हम ऐसा नाश्ता बनाएंगे जो सभी को बहुत पसंद आएगी, जो सब्जियों से भरपूर है। आप बच्चों को ये दें, ये बच्चे बड़े शौक से इसे खाएंगे। इसे हम बची हुई रोटी से बनाएंगे जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये आपने बची हुई रोटी से इतना स्वादिष्ट नाश्ता तैयार किया है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं इस नाश्ते की रेसिपी की।
नमस्कार, Anita Classy Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।
सबसे पहले यहाँ पर मैंने तीन बची हुई रोटी को ले लिया है। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे और नाइफ़ की सहायता से इसे कट कर लेंगे। बिल्कुल नूडल्स के जैसे इसे हमें कट कर लेना है।
आप चाहे तो ताज़ी रोटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी टुकड़ों को हम अलग-अलग कर लेंगे। ये देखिए, इस प्रकार से लंबे आकार में कट कर लें। अब हम एक कढ़ाई में दो बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद अब हम इसमें एक छोटी चम्मच बारीक कटे हुए लहसुन और एक इंच अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है और एक हरी मिर्च जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, उसे डालकर हम थोड़ी देर के लिए सौते कर लेंगे। फिर एक मीडियम साइज के प्याज को मैंने लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। अब इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे जब तक प्याज का कलर ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। ये देखिए, प्याज अच्छे से भुन चुका है। यहाँ पर मैंने एक छोटी टमाटर को कट करके डाला है। अब इसे भी हमें एक मिनट के लिए भून लेना है। आप गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पर ही रखें। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम सभी मसालों को डेढ़ से दो मिनट के लिए भून लेंगे। ये बहुत ही जल्दी भुन जाती है। मसाले भुनने के बाद अब हम इसमें एक कप बारीक कटे हुए बंद गोभी को डालेंगे और एक कप बारीक कटे हुए गाजर को डालेंगे। मैंने दोनों को लंबे स्लाइस में कट कर लिया है, जो बिल्कुल नूडल्स की तरह ही लगेंगे। तो आप भी इसे लंबे स्लाइस में ही कट करें। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डालेंगे और इसे हमें सॉफ्ट होने तक पका लेना है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच फ्रोजन मटर डालेंगे। आप इसकी जगह ताज़ा मटर भी यूज़ कर सकते हैं। आपके घर में जो भी सब्जियां हों आप उसे इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसे ढक कर एक मिनट के लिए पकाएंगे।
बीच-बीच में आप इसे एक बार चला लें और इसे फिर से ढककर एक मिनट के लिए पकने दें। एक मिनट के बाद ढक्कन हम हटा लेते हैं। ये देखिए, सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसमें कटे हुए रोटी को डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, बच्चों को तो पता भी नहीं चलेगा कि ये हमने रोटी से बनाया है। तो आपके घर भी अगर रोटी बच जाती है तो आप परेशान ना हो और ना ही इसे फेंकें। आप इससे बहुत ही बढ़िया नाश्ता बना सकते हैं। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच टोमेटो केचप मिलाएंगे। टोमेटो केचप डालने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है और थोड़ी सी धनिया पत्ती डालकर इसे हम मिक्स कर देंगे। हमारा झटपट नाश्ता बनकर तैयार है। सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो गई है। अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देते हैं।
देखिए, लग रहा है ना बिल्कुल बढ़िया नाश्ता। अब हम इसे सर्विंग प्लेट पर सर्व करेंगे। बहुत ही पौष्टिक और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, कुछ ही मिनटों में हमने ये स्वादिष्ट सा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएं। ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए Anita Classy Kitchen को Subscribe करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।